आप सभी लोगों ने देखा होगा कि टोक्यो जापान में आपके ओलंपिक गेम हो रहे हैं और इसमें आप लोगों ने देखा होगा कि जो हमारे देश की जो आपकी mirabai chanu है, इन्होंने पहले ही दिन एक सिल्वर मेडल जीता है। उसके बाद आपने देखा है कि न्यूज़पेपरों पर आप लोगों ने देखा होगा, सोशल मीडिया पर देखा होगा कि किस तरह से मतलब बधाई दी जा रही है। आप लोगों ने ये भी सुना होगा कि प्रधानमंत्री साहब ने ट्वीट तो किया ही है, प्रधानमंत्री साहब ने इनसे बात भी की हुई है, बधाई भी दी हुई है। दूसरी तरफ आप राहुल गांधी को ले लीजिए और भी जितने हमारे देश में नेता हैं, पॉलिटिशियन हैं, उन्होंने भी दी हुई है। तो आज हम लोग mirabai chanu के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे और आपको जो ओलंपिक गेम है इनके बारे में भी एक सामान्य जानकारी दे देंगे। अगर आप परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाता है। अगर आप लोग परीक्षा की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो आप लोगों के मन में जिज्ञासा तो रहती होगी कि हमारे देश के जो ओलंपिक में जो भी सिल्वर ले रहे हैं, जो भी और भी मिले जो हमें, तो उनके बारे में एक सामान्य जानकारी तो होनी चाहिए हमारे पास, ठीक है। इससे पहले भी आप देखेंगे इन्होंने कई मेडल जीते हुए हैं, कई इस तरह की प्रतियोगिताओं में इन्होंने भाग लिया हुआ है, ठीक है। तो एक बार आप लोग मैप्स पे चलिए, तो इसमें आप लोग देखेंगे तो आपको दिखाई देगा, क्या दिखाई देगा कि ये है हमारी प्यारी पृथ्वी, दिख रही पृथ्वी, गोला, जिसे आप लोग गोला कहते हैं। इसमें आप देखेंगे एशिया में ये हमारा प्यारा भारत। अगर हम लोग पड़ोसियों की बात करें तो नीचे आपको श्रीलंका देखने को मिलेगा, म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। यहाँ से आप देखेंगे तो एशिया में ही एक देश पड़ता है आपका जापान। जापान के बारे में आप लोग काफ़ी सुने होंगे और आप लोगों ने देखा होगा कि दूसरा जो विश्व युद्ध था जापान पर परमाणु बम गिरने के बाद ही खत्म हुआ था। समझ रहे हैं, 1945 की बात कर रहा हूं हम लोग। और आप देखते हैं कि काफ़ी एक तरह से विकसित देश है, समझ रहे हैं, समझना चाहिए सब कुछ। तो यहाँ आप देखेंगे यह है जापान और आप देखेंगे यहाँ आपको एक शहर देखने को मिलेगा जो जापान की राजधानी है। क्या है जापान की राजधानी? टोक्यो। यहाँ आपके 2020 के जो ओलंपिक खेल होने थे, गेम्स होने थे, उन्हें किया जा रहा है। आप सभी जानते हैं कि 2019 में कैंसिल, 2020 में कैंसिल कर दिए गए थे। क्यों कर दिए गए थे? क्योंकि कोरोना महामारी ने आपने देखा है किस तरह से अपना भयानक रूप दिखाया था। तो यहाँ आपके किए जा रहे हैं, तो ये भी आप लोग मालूम रखिए।
अगर हम लोग ओलंपिक खेलों की उत्पत्ति की बात करें तो प्राचीन ग्रीस में हुई थी। ये धार्मिक उत्सव का एक आंतरिक हिस्सा था उस समय शुरू में। यह ग्रीस के ओलंपिया में जियोस ग्रीक धर्म के सर्वोच्च देवता के सम्मान में आयोजित किया जाता था। इसे आप लोग इस तरह से भी ले सकते हैं। मान लीजिए कि कोई आपके गांव में कोई खेल होता है, भगवान को मतलब एक तरह से श्रद्धा है आपकी, भगवान में मानते हैं आप लोग, तो उनके लिए होता है। लेकिन आगे चल के वो क्या करें कि वही खेल आगे चल के राष्ट्रीय स्तर पर होने लगे या फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होने लगे। तो यही हुआ है। ओलंपिक खे ओलंपिक अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति 23 जून उन्नीस अठारह सौ चौरानवे को आईओसी की स्थापना की गई, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की। और यह ओलंपिक ओलंपिक का सर्वोच्च प्राधिकरण है। यह गैर लाभकारी स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो खेल के माध्यम से एक बेहतर विश्व के निर्माण के लिए प्रतिबद्ध है। यह ओलंपिक खेलों के नियमित आयोजन को सुनिश्चित करता है और सभी सब संबद्ध सदस्य संगठनों का समर्थन करता है और उचित तरीकों से ओलंपिक के मूल्यों को बढ़ावा देता है। और आप देखेंगे कि जो हर चार साल में होते हैं, आपने देखा होगा 2016 में हुए थे, उसके बाद 2020 में होने थे, लेकिन किसी भी कारण से 2020 में नहीं हो पाए, तो वही 2021 में किए जा रहे हैं। इसलिए अभी आप लोग हेडिंग भी देख रहे होंगे कि mirabai chanu ने 2020 के ओलंपिक खेलों में सिल्वर जीता है। तो ये 2020 के ही हैं, ठीक है, बस 2021 में हो रहे हैं। तो 1948 से हर चार साल में एक बार ओलंपिक आयोजित होते हैं, हर चार साल में, ठीक है। और अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो आगे पीछे भी हो सकता है। तो ये आपकी रही है ओलंपिक के बारे में एक सामान्य जानकारी। वैसे आप देखिए कि जब इस तरह की कोई पूरा खेल हो जाता है तो उस समय भी हम लोग बातें करते रहते हैं इसके बारे में कि अगले कहाँ होंगे, क्या होगा। और वैसे बता भी देता हूँ आप लोगों को कि 2024 के जो आपके ओलंपिक खेल होंगे, इसकी मेजबानी कौन करेगा? पेरिस। कौन? पेरिस। और 2028 के भी बता देता हूँ, क्योंकि आजकल आपकी परीक्षाओं में बड़े अजीब क्वेश्चंस आने लगे हैं। आप सोचिए 8-10 साल बाद की भी पूछने लगे हैं। तो 2028 के होंगे, कौन करेगा इसकी मेजबानी? लॉस एंजल्स, ठीक है। 2024 पेरिस, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। तो आप देखेंगे mirabai chanu की आप लोग फोटो देख रहे होंगे, ठीक है। इनके पूरे नाम की अगर हम लोग बात करें तो saikhom mirabai chanu, क्या है इसका, इनका पूरा नाम? saikhom mirabai chanu. इनका पूरा नाम भी आपसे परीक्षा में पूछ ले, ठीक है, क्योंकि आप देखते हैं कि इनका निकनेम ही चलता है, mirabai chanu भी आप लोग सुनते रहते हैं, पूरा नाम आप लोगों में से कई लोगों को मालूम ही नहीं रहता है। और इनके निकनेम की बात करें तो मीराबाई है।
और अगर हम लोग जन्म दिनांक की बात करें, यानी कि इनके इनके जन्म की डेट की बात करें, तो ये आपको देखने को मिलेगी 8 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को इनका जन्म हुआ था। कहाँ हुआ था? इम्फाल मणिपुर में। कहाँ? देख लीजिए, इम्फाल मणिपुर को भी देख लीजिए। ये आप देखेंगे ये मणिपुर आपको दिखाई दे रहा होगा। इसकी राजधानी क्या है? इम्फाल। और आप देखेंगे इसकी सीमा की अगर आपसे कभी क्वेश्चंस पूछे, इस तरह के भी क्वेश्चंस पूछने लगा है आजकल, तो इसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा म्यांमार से लगती है। और बाकी राज्यों में अगर बात करें तो मिजोरम भी लगा हुआ है, आपका असम भी लगा हुआ है, और यहाँ आप देखेंगे नागालैंड आपको देखने को मिलेगा। अगर हम लोग इनके पिता की बात करें तो saikhom कीर्ति मितेई इनके पिता का नाम है। अगर माता की बात करें तो saikhom ओंगवी तोम्बी लीमा इनकी माता का नाम है। आप जानते हैं कि पूर्वी भारत में इसी तरह के नाम रखे जाते हैं, समझ रहे हैं। इनकी हाइट की बात करें तो 4 फीट 11 इंच इनकी हाइट है और अड़तालीस उनचास किलो वजन है इनका, ठीक है। आंखों की बात करें काला, और किस खेल से जुड़ी हुई है? भारोत्तोलन से, यानी कि वेट लिफ्टिंग से। आपको दिखाई भी दे रहा होगा पिक्चर में, ठीक है, कि ये भारोत्तोलन से जुड़ी हुई है। और इसी में इन्होंने आप देखेंगे कि जो भारोत्तोलन स्पर्धा है इसी में इन्होंने सिल्वर जीता हुआ है। दोनों नाम याद रखिए, वेट लिफ्टिंग और भारोत्तोलन। इंग्लिश वर्जन भी याद रखा करिएगा, क्योंकि कई बार आपसे इस तरह की इनकी अगर हम लोग कोच की बात करें, यानी कि एक तरह से आप गुरुजी कह सकते हैं अभी, तो कुंज रानी देवी और विजय शर्मा इनके कोच हैं। और धर्म तो वैसे मुझे लगता है कि इनके बारे में बात नहीं करनी चाहिए। अगर कोई खिलाड़ी है, कोई मेडल ला रहा है, तो वो हमारे भारतीय होना चाहिए। भारतीय तो है ही, फिर भी याद रखिए हिंदू इनका धर्म है। और खाना की बात करें तो नॉन वेज खाते हैं। और इनकी हॉबी यानी कि रुचि या शौक आप कह सकते हैं तो ट्रैवलिंग करना और म्यूजिक सुनना। आप लोगों में से भी म्यूजिक सुनना तो मुझे लगता है हर किसी को पसंद होगा। देखिए आप लोगों ने देखा होगा कि पद्मश्री 2018 में दिया गया था। 2018 में मीराबाई को, किन्हें? मीराबाई को क्या दिया गया था? mirabai chanu को पद्मश्री। और सन 2018 में ही राजीव गांधी खेल रत्न दिया गया था। और अगर आपको यहाँ ये भी बता देता हूँ, क्या बता देता हूँ पद्मश्री के बारे में भी। आप सभी जानते हैं कि भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है।
और आप देखते हो कि विभिन्न क्षेत्रों में दिया जाता है, जिसमें आप कला भी देख सकते हैं, शिक्षा भी देख सकते हैं, उद्योग भी देख सकते हैं, साहित्य हो, विज्ञान हो, खेल हो, चिकित्सा हो, समाज सेवा हो या सार्वजनिक जीवन, इनमें अगर कोई विशिष्ट योगदान करता है तो उस व्यक्ति को मिलता है। और आप अगर योगदान होता है आपका तो आगे चल के आपको भी मिल सकता है। और याद रखिए इसके, इसे पहली बार उन्नीस सौ चौवन में स्थापित किया गया था। कब? उन्नीस सौ चौवन में। और यही अगर हम लोग राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में पहली बार इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। और याद रखिए शतरंज ग्रैंड मास्टर विश्वनाथ आनंद इस पुरस्कार को पाने वाले पहले खिलाड़ी थे, ठीक है। अब चलिए mirabai chanu के कुछ रिकॉर्ड भी देख लेते हैं, कौन-कौन से रिकॉर्ड इन्होंने अपने नाम किए हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे 2012 में, 11-12 में इन्होंने एक मेडल जीता था सबसे छोटी प्रतियोगिताओं में। लेकिन अगर हम लोग बड़ी प्रतियोगिताओं की बात करें तो सन 2014 में 48 किलोग्राम की कैटेगरी में सिल्वर मेडल ग्लासगो कॉमनवेल्थ में मिला था पहली बार। क्या? Silver medal. उसके बाद आप देखेंगे कि 2016 में गोल्ड, गोल्ड मेडल जीता था, जो साउथ एशियन गेम्स हुए थे आपके, कहाँ हुए थे? गुवाहाटी में, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि सन 2017 में 48 किलोग्राम की कैटेगरी में, कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता था। किस खेल में? वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में। फिर आप देखेंगे कि सन 2018 में 48 किलोग्राम की कैटेगरी में गोल्ड मेडल कॉमनवेल्थ गेम्स में जीता था। क्या? गोल्ड, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि आपने देखा होगा कि इस तरह की अगर खेलों में अगर अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो हमारे राज्यों के कई मुख्यमंत्रियों ने इनाम भी देते रहते हैं। तो जो आपके कहाँ मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं उस समय, तो उन्होंने 20 लाख रुपए की राशि खेलों में बेहतरीन प्रदर्शन के लिए एक तरह से आप कह सकते हैं कि इनाम के रूप में दी थी। पर आपने देखा है कि 2021 में आपके ओलंपिक हो रहे हैं, तो इसमें 50 किलोग्राम की कैटेगरी में यानी कि उनचास आपको देखने को मिलेगा और 50 देखने को मिलेगा कहीं कहीं। तो सिल्वर मेडल टोक्यो ओलंपिक खेल में इन्होंने अपने नाम किया हुआ है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। आगे कौन-कौन से मेडल जुड़ते हैं, क्या-क्या जीतती हैं, अभी तो आप देखते हैं कि सफ़र इनका शुरू हुआ है, कहाँ तक पहुँचता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। हम लोग भी दुआ कर सकते हैं कि सिल्वर छोड़िए मैं गोल्ड मिले तो हम लोग अच्छा भी लगे। अभी आप देख सकते हैं कि हमने सिल्वर जीता हुआ है। बाकी देखिए कई राज्यों, कई देशों को आपका गोल्ड मेडल जीते हुए हैं। हमारी स्थिति नीचे से अगर हम लोग उसमें रैंकिंग देखें तो हम लोग बहुत पीछे हैं अभी। तो हम उन लोगों की तो यही इच्छा रहती है कि आप सोचिए कि टॉप पर पहुंचे पहुंचे हमारा देश। एक लेकिन सत्य क्या है ना हमारे देश का, पता है आपको, कि खेलों में बहुत खेलों को कम बढ़ावा दिया जाता है। अभी 2014-15 के बाद आप देखेंगे कि काफ़ी अच्छा महत्व दिया जा रहा है। ना तो सरकार की तरफ से पहले किसी खिलाड़ी को मदद दी जाती है, लेकिन आपने देखा है कि जब जो जीत के आ जाता है, वो अपनी दम पर आ जाता है जीत के, तब उसे भली कोई मदद कर देता है, कोई कितना पैसा दे देता है। मुझे लगता है कि इसकी जगह अगर आपके स्कूल खुलवा दिए जाएं, ट्रेनिंग सेंटर अगर इस तरह की व्यवस्था हो जाए, तो ज़रूर हम लोग बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। खैर क्या कर सकते हैं हम लोग भी। बाकी आप देखिए अमेरिका को देख लीजिए, अपने पड़ोसी चाइना को देख लीजिए आप लोग। और अभी जब ख़त्म होंगे तब भी हम लोग बात करेंगे इस टॉपिक पर, तब भी आप देखने का हमारा नंबर कितना है और बाकी का देशों का क्या है, सब हम लोग विस्तार से बात करेंगे, ठीक है। अभी मीराबाई के बारे में यही आप लोगों को, mirabai chanu के बारे में यही याद रखिएगा, ठीक है। बार बार मीराबाई, आप लोगों ने मीराबाई के बारे में भी पढ़ा होगा काफ़ी। खैर पढ़ते रहिए और इस तरह की जानकारी याद रखा करिएगा, आपके लिए फ़ायदेमंद होती हैं।